Hey guys and welcome back. तो ये हम लोग का MERN Stack का कोर्स चल रहा है, जिसके अंदर ये हम लोग का 105 नंबर वीडियो है। हम लोगों ने ऑलरेडी अपने कोर्स के अंदर H T M L, C S S और बूट स्ट्रैप को कंप्लीट कर रखा है, एकदम अपने बेसिक से एडवांस तक। और आज के वीडियो के अंदर हम लोग अपने JavaScript के अंदर ट्रूथी और फॉल्सी वैल्यू के बारे में पढ़ने वाले हैं और साथ ही साथ हम लोग logical operator के भी बारे में पढ़ने वाले हैं। तो अगर आप इस फ्री कोर्स को देख रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो चीज़ हम लोग पढ़ने वाले हैं वो होता है हम लोग का ट्रूथी और फॉल्सी। अब ये ट्रूथी और फॉल्सी क्या होता है, बहुत ही फैंसी वर्ड लग रहा है सुनने में। तो चलिए इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग डिटेल में चर्चा करते हैं। तो यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है in JavaScript value are broadly recognised as either truthy और फॉल्सी। यानी कि हम लोग के JavaScript के अंदर जो भी हम लोग के जितने भी वैल्यू होते हैं वो हम लोग के ट्रूथी और फॉल्सी के ही थ्रू रिकॉग्नाइज किए जाते हैं, ठीक है। उसके बाद देखो लिखा हुआ है कि these term are used to describe the Boolean interpretation of non Boolean value in a Boolean context. अब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब हम लोग समझने से पहले देखते हैं कि हम लोगों ने ऑलरेडी बूलियन को पढ़ रखा है, ठीक। बूलियन के अंदर बेसिकली हम लोग के पास ट्रू होता है या फिर फॉल्स होता है, ठीक है। तो ये हम लोग का डायरेक्टली बूलियन हो गया। बट लेट सपोज that कि यहाँ पे मैंने एक स्ट्रिंग क्रिएट कर दिया लेट नेम नाम का, जिसके अंदर मैंने यहाँ पे टॉम को स्टोर कर लिया, ठीक। अब यहाँ पे हम लोग को चेक करना है कि ये जो हम लोगों ने नेम नाम का वेरिएबल क्रिएट किया है ये हम लोग का ट्रूथ ही है कि फॉल्स ही है। तो इस चीज़ को ही चेक करने के लिए हम लोग यहाँ पे बूलियन इंटरप्रिटेशन का यूज़ करते हैं अपने नॉन बूलियन वैल्यू के लिए। यानी कि बूलियन इंटरप्रिटेशन क्या है, बूलियन इंटरप्रिटेशन हम लोग का ट्रू और फॉल्स है यहाँ पे जो भी हम लोग की बूलियन वैल्यू होती है। बट अगर कोई ऐसा हम लोग के पास वैल्यू है जो कि बूलियन नहीं है, जैसे कि यहाँ पे ये लेट नेम हम लोग का जिसके अंदर टॉम स्टोर है, ये तो हम लोग का बूलियन नहीं है, बट हम लोग इस पर भी ट्रूथी और फॉल्सी को गेट कर सकते हैं अपने बूलियन इंटरप्रिटेशन की हेल्प से अपने नॉन बूलियन वाले वैल्यू के अंदर, ठीक। तो ये होता है बेसिकली हम लोग का ट्रूथी और फॉल्सी वैल्यू। अब एक एक टर्म के बारे में ज़रा हम लोग ध्यान से पढ़ के देखते हैं कि ये हम लोग का ट्रूथी क्या है और हम लोग का फॉल्सी क्या है। तो सबसे पहले हम लोग ट्रूथी को देखते हैं। तो ट्रूथी के आगे क्या लिखा हुआ है, a value is considered truthy if when used in a Boolean context it evaluate to true. All values in JavaScript are truthy unless they are explicitly defined as falsy. यानी कि हम लोग के बूलियन के अंदर जितने भी वैल्यू होते हैं सब ट्रूथी होते हैं। चलिए इसको कोड के अंदर थोड़ा सा पहले हम लोग ट्रूथी को समझ के देखते हैं। तो यहाँ पे हम लोग का एच टी एम एल का फाइल ओपन है जो कि हम लोग का यहाँ पे रन हो रहा है। यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, इसको इंस्पेक्ट करते हैं और हम लोग का स्क्रिप्ट टैग ऑलरेडी लिंक्ड है। अब लेट सपोज that मैं यहाँ पे एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे एक वेरिएबल क्रिएट करता हूँ चेक नाम का, ठीक, जिसके अंदर मैं सिंपल बूलियन वैल्यू को स्टोर कर लेता हूँ जो कि हम लोग का ट्रू है। और यहाँ पे एक इफ़ कंडीशन क्रिएट करते हैं जिसके अंदर मैं अपने चेक को पास करता हूँ और यहाँ पे मैं कंसोल करा देता हूँ ट्रूथी वैल्यू और एल्स के अंदर मैं कंसोल करा देता हूँ फॉल्सी वैल्यू। सेव करते हैं इसको, तो ये देखो हम लोग का यहाँ पे ट्रूथ ही वैल्यू आ गया। क्यों? क्योंकि हम लोगों ने ऑलरेडी इफ़ को समझ रखा है। इफ़ के अंदर अगर हम लोग की कोई भी जो हम लोग कंडीशन पास करते हैं वो उसकी वैल्यू अगर ट्रू होगी तो हम लोग का इफ़ वाला ब्लॉक का कोड रन होगा। अदरवाइज़ अगर वो वैल्यू हम लोग की फॉल्स हो गई, यहाँ पे कंडीशन हम लोग का फॉल्स हो गया, तो एल्स वाला ब्लॉक हम लोग का रन होता है। तो यहाँ पे डायरेक्टली हम लोगों ने चेक के अंदर बूलियन में ट्रू वैल्यू को स्टोर कर लिया है, इसलिए यहाँ पे ये हम लोग का इफ़ वाला ब्लॉक रन हो रहा है, जिसके कारण यहाँ पे हम लोग की ट्रूथ ही वैल्यू प्रिंट हो रही है। लेट्स सपोज दैट मैंने यहाँ पे फॉल्स को स्टोर कर लिया, सेव करूँ मैं इसको, तो देखो हम लोग का फॉल्स ही वैल्यू आ गया। बट लेट सपोज दैट कि मैं अपने चेक के अंदर किसी नेम को स्टोर कर लेता हूँ। लेट सपोज दैट मैंने टॉम को स्टोर कर लिया, तो अब ये टॉम क्या है? ये टॉम तो हम लोग का एक स्ट्रिंग है जिसके अंदर ना ही कोई ट्रू है ना ही कोई फॉल्स है, ये तो एक सिंपल हम लोग का नेम है। ज़रा इसको सेव करके देखते हैं हम लोग, तो ये देखो हम लोग का ट्रूथ ही आ रहा है, यानी कि यहाँ पे जब ये कंडीशन चेक कर रहा है तो ये चेक कंडीशन ट्रू पास कर रहा है, तभी तो ये इफ़ वाला ब्लॉक हम लोग का यहाँ पे रन हो रहा है और यहाँ पे हम लोग का ये प्रिंट हो रहा है। लेट सपोज दैट मैंने इसको चेंज करके फाइव कर दिया, सेव करें इसको, ये भी हम लोग का ट्रूथ ही आ रहा है। लेट सपोज दैट मैंने इसको माइनस फाइव कर दिया, सेव करें इसको, ये भी हम लोग का ट्रूथ ही आ रहा है। तो सारे के सारे वैल्यू हम लोग के JavaScript के अंदर ट्रूथ ही होते हैं, अनलेस हम लोग उसको एक्सप्लिसिटली फॉल्स ही ना बनाएं। जैसे कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे सिंपल लिखा हुआ है all values in a JavaScript are truth he value. हम लोगों ने अभी जस्ट चेक किया, हम लोगों ने एक नेम नाम का वेरिएबल क्रिएट किया जिसके अंदर हम लोगों ने टॉम को स्टोर किया और इसको जब हम लोगों ने चेक किया तो ये हम लोग को ट्रूथ ही रिटर्न कर रहा था। तो इससे हम लोग को ये पता चल रहा है कि हम लोग की जितनी भी वैल्यूज़ होते हैं JavaScript के अंदर, हम सब हम लोग का ट्रूथ ही रिटर्न करते हैं, ठीक। बट अब जब सब हम लोग को ट्रूथ ही रिटर्न करेंगे तो फॉल्सी क्या होगा? फॉल्सी हम लोगों ने एक्सप्लिसिटली बनाया हुआ है। तो अगर हम लोग यहाँ पे फॉल्सी के बारे में थोड़ा सा पढ़ें तो यहाँ पे देखो लिखा हुआ है a value is considered falsy if when used in a Boolean context. Obvious सी बात है, हम लोग ट्रू फॉल्स की बात कर रहे हैं तो हम लोग बूलियन के कॉन्टेक्स्ट में बात करेंगे। इट इवेल्युएट टू फॉल्स, यानी कि अगर बूलियन के अंदर वो वैल्यू फॉल्स आ रही है तो उसको अगर हम लोग नॉन बूलियन टर्म में देखेंगे तो उसको हम लोग फॉल्स ही बोलेंगे, ठीक। अब यहाँ पे हम लोग के पास मल्टीपल चीज़ें होती है जो कि हम लोग को फॉल्स ही रिटर्न करती हैं। सबसे पहला तो हम लोग का बूलियन का जो फॉल्स होता है वो तो हम लोग का ऑब्वियस ही बात है फॉल्स ही वैल्यू होती है, ठीक। उसके बाद जो हम लोग का नल वैल्यू होता है वो भी हम लोग का फॉल्स ही होता है। हम लोग का जो अनडिफाइंड होता है वो भी हम लोग का फॉल्स ही होता है। हम लोग का जो जीरो नंबर होता है वो भी हम लोग का फॉल्स ही होता है। हम लोग का नॉट नंबर यानी कि एन ए एन वो भी हम लोग का फॉल्स ही होता है। और स्ट्रिंग के अंदर हम लोग का जो एम्प्टी स्ट्रिंग होता है वो भी हम लोग का फॉल्स ही होता है। तो चलिए इसको भी ज़रा करके देखते हैं हम लोग। तो यहाँ पे हम लोगों ने अपने फाइव नंबर को चेक किया, अपने हम लोगों ने यहाँ पे फाइव को चेक किया तो ये भी हम लोग को ट्रूथ ही रिटर्न कर रहा है। लेट सपोज दैट मैंने यहाँ पे ज़ीरो पास कर दिया, अब मैं सेव करूँ तो ये देखो फॉल्स ही रिटर्न कर दिया, यानी कि जैसे ही ये हम लोग के इफ़ के चेक के अंदर आ रहा है तो ये हम लोग को फॉल्स रिटर्न कर रहा है, जिसके कारण हम लोग का एल्स वाला ब्लॉक रन हो रहा है, जिससे ये फॉल्स ही रिटर्न कर रहा है, ठीक। लेट सपोज दैट मैंने यहाँ पे नल पास कर दिया, अब मैं सेव करूँ तो नल भी हम लोग का फॉल्स ही है। अगर मैं यहाँ पे अनडिफाइंड पास कर दिया, अब मैं सेव करूँ तो अनडिफाइंड भी हम लोग का फॉल्स ही होता है। अगर मैंने यहाँ पे लेट सपोज that Tom को पास कर दिया, सेव करूँ तो टॉम हम लोग का ट्रूथ ही है, क्योंकि इस स्ट्रिंग के अंदर हम लोगों ने किसी वैल्यू को स्टोर किया है। बट अगर मैंने यहाँ पे एम्प्टी स्ट्रिंग को पास किया तो ये हम लोग का फॉल्स ही हो जाता है। तो इस तरह हम लोग के पास मल्टीपल वेज होते हैं चेक करने के लिए ट्रूथी और फॉल्सी को। हम लोगों ने फॉल्सी को एक्सप्लिसिटली क्रिएट करके रखा है। अब आप पूछोगे कि इसका रियल टाइम यूज़ कहाँ है, तो मेनली हम लोग इसका कई जगह यूज़ कर सकते हैं। लेट सपोज दैट कि मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे एक इफ़ कंडीशन क्रिएट करता हूँ जिसके अंदर मैं चेक करता हूँ कि यूज़र मेरा लॉग्ड इन है कि नहीं, ठीक। तो मैं यहाँ पे कंसोल कराता हूँ यूज़र लॉग्ड लॉगिन, और एल्स के अंदर मैं कराता हूँ यूज़र नॉट फाउंड। सेव करते हैं इसको, अभी कुछ नहीं होगा। मैं इसको यहाँ से रिमूव करता हूँ और यहाँ पे मैं एक वेरिएबल क्रिएट करता हूँ यूज़र नाम का, जिसके अंदर मैंने कुछ टॉम वन टू थ्री फोर करके सेव किया, तो ये देखो हम लोग का यूज़र लॉगिन दिखा रहा है। बट लेट सपोज दैट कि मैंने इस स्ट्रिंग को एम्प्टी कर दिया, अब मैं सेव करूँ तो ये देखो यूज़र नॉट फाउंड दिखा रहा है। तो इस टाइप के हम लोग छोटे मोटे केसेस पे इसका यूज़ करते हैं, छोटे मोटे केसेस पे भी नहीं, इसको हम लोग बड़े बड़े केसेस पे भी यूज़ कर सकते हैं, बट हम लोग का वे होना चाहिए इसको यूज़ करने का बेटर, ठीक। तो मेनली यही होता है हम लोग का ट्रूथी और फॉल्सी वैल्यू हम लोग के JavaScript के अंदर, ठीक। तो होपफुली आपको समझ में आ गया होगा कि ये ट्रूथी और फॉल्सी क्या होता है। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम लोग अपने लॉजिकल operator के बारे में, जो कि हम लोग का नेक्स्ट इंपॉर्टेंट operator होता है हम लोग के JavaScript के अंदर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अब ये हम लोग का लॉजिकल operator क्या होता है, हम लोगों ने ऑलरेडी कई टाइप के operator पढ़ रखे हैं, हम लोगों ने कंपैरिजन पढ़ा है, हम लोगों ने अर्थमेटिक पढ़ा है। अब यहाँ पे हम लोग का लॉजिकल आ गया। लॉजिकल का मतलब क्या होता है, सबसे पहले हम लोग इसको पढ़ते हैं। तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है logical operator are use to perform logical operation on Boolean value, यानी कि अब हम लोग जो भी ऑपरेशन करेंगे वो हम लोग अपने बूलियन वैल्यू के ऊपर करते हैं। These operator allow you to combine और मैनिपुलेट बूलियन वैल्यू, यानी कि मेनली हम लोग जब लॉजिकल operator का यूज़ करते हैं तो लॉजिकल operator की यूज़ से हम लोग मल्टीपल अपने बूलियन वैल्यू को कंबाइन करते हैं और उसके बाद उसको मैनिपुलेट करते हैं, ठीक। तो मेनली जो हम लोग के लॉजिकल operator होते हैं वो हम लोग के तीन टाइप के होते हैं। सबसे पहला हम लोग का यहाँ पे लॉजिकल एंड आता है, जिसके अंदर हम लोग डबल एंड का साइन लगाते हैं। उसके बाद हम लोग का लॉजिकल और होता है, जिसमें हम लोग दो ठो स्ट्रेट लाइन का यूज़ करते हैं। उसके बाद लॉजिकल नॉट आता है, जिसमें हम लोग एक्सक्लेमेशन मार्क का यूज़ करते हैं। ठीक, तो चलिए एक एक logical operator को हम लोग डिटेल में पढ़ते हैं। तो सबसे पहला हम लोग का logical operator कौन सा है, लॉजिकल एंड operator. ठीक, तो अब देखो यहाँ पे हम लोग logical operator को काफ़ी डिटेल में पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले स्टार्ट कर रहे हैं अपने लॉजिकल एंड operator से। तो लॉजिकल एंड operator क्या होता है, हम लोगों ने ऑलरेडी अपने logical operator के बारे में पढ़ा कि हम लोग अपने logical operator की हेल्प से मल्टीपल बूलियन वैल्यू को साथ में कंबाइन कर सकते हैं। जैसे हम लोगों ने यहाँ पे एक बूलियन वैल्यू क्रिएट कर दिया जिसके अंदर हम लोग का ट्रू स्टोर है, एंड operator का यूज़ किया हम लोगों ने यहाँ पे दूसरे बूलियन वैल्यू को स्टोर कर दिया जिसके अंदर भी ट्रू स्टोर है। ठीक, तो इस तरह हम लोग अपने मल्टीपल बूलियन वैल्यू को आपस में कंबाइन करते हैं, उसके बाद हम लोग logical operator की यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले हम लोग का एंड operator का मतलब क्या होता है। तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है कि the logical and operator return true if both operands are true, otherwise return false. अब इसका क्या मतलब है, चलो इसको अभी हम लोग कुछ देर के लिए छोड़ते हैं और यहाँ पे हम लोग एग्जाम्पल देखते हैं। तो यहाँ पे देखो हम लोगों का एक एग्जाम्पल लिखा हुआ है जिसके अंदर हम लोगों ने कंपैरिजन किया है। कंपैरिजन के लिए हम लोगों ने यहाँ पे इस पे हम लोगों ने क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे सबसे पहला हम लोगों ने कंपैरिजन किया है कि जो फाइव है वो हम लोग का लेस देन है टेन से। तो यहाँ पे जो हम लोगों ने एक्सप्रेशन लिखा हुआ है फाइव लेस देन टेन, क्या ये सही है? तो ये हम लोग का सही है। तो ये क्या एक्चुअल में रिटर्न करेगा, ये हम लोग को रिटर्न करेगा ट्रू। ठीक, उसके बाद हम लोगों को देखो यहाँ पे एंड operator लगा हुआ है। चलिए हम लोग आराम से इसको एंड operator यहाँ पे लगा देते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक और एक्सप्रेशन लिखा हुआ है, वो एक्सप्रेशन क्या है, यहाँ पे स्ट्रिंग के अंदर हम लोग का ए है, उसके बाद हम लोग का ट्रिपल इक्वल लगा हुआ है, उसके बाद अगेन हम लोग का स्ट्रिंग के अंदर ए है। तो इसके बारे में भी हम लोगों ने पढ़ा है। तो ये वाला जो एक्सप्रेशन है, ये एक्सप्रेशन हम लोग को क्या रिटर्न करेगा, ये भी एक्सप्रेशन हम लोग को यहाँ पे ट्रू ही रिटर्न करेगा बूलियन में। अब यहाँ पे अब दोनों के दोनों हम लोग के एक्सप्रेशन ट्रू और ट्रू रिटर्न किए हैं। तो अब बीच में अब आ रहा है हम लोग का एंड operator. अब एंड operator ये दोनों ट्रू वैल्यू को लेकर के डिसाइड करेगा कि एक्चुअल में अब ये जो पूरा का पूरा एक्सप्रेशन है, ये एक्सप्रेशन क्या रिटर्न करेगा। तो ये भी एक्सप्रेशन हम लोग का ट्रू रिटर्न करेगा यहाँ पे। जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है the logical and operator return true if both operands are true. Both operands का मतलब ये वाला ऑपरेंड और ये वाला ऑपरेंड, अगर दोनों के दोनों ऑपरेंड हम लोग के ट्रू रिटर्न करेंगे तभी जाकर के ये लॉजिकल एंड operator हम लोग को ट्रू रिटर्न करेगा। ठीक, अब यहाँ पे हम लोग दूसरा भी एग्जाम्पल एक देखते हैं। दूसरा एग्जाम्पल क्या है, दूसरे एग्जाम्पल के अंदर हम लोगों ने एक्सप्रेशन लिखा हुआ है ten is less than five. अब यहाँ पे ये वाला जो एक्सप्रेशन लिखा हुआ है ten is less than five, क्या ये हम लोग का सही है? नो, ये हम लोग का फॉल्स है, तो ये हम लोग को फॉल्स रिटर्न करेगा। ठीक, उसके बाद हम लोग का प्यारा सा एंड operator लगा हुआ है, तो यहाँ पे हम लोग एंड operator लगा देते हैं। उसके बाद हम लोग का एक और एक्सप्रेशन लिखा हुआ है जिसके अंदर लिखा हुआ है टेन डबल इक्वल टेन। तो ये वाला एक्सप्रेशन ट्रू है कि फॉल्स है? जल्दी, ये वाला एक्सप्रेशन हम लोग का ट्रू है क्योंकि टेन हम लोग के टेन के इक्वल होता है।
बट अब यहाँ पे बीच में अब एंड operator आएगा। अब ये एक्चुअल में डिसाइड करेगा कि इसको फॉल्स रिटर्न करना है कि ट्रू रिटर्न करना है। तो अगेन हम लोग यहाँ पे डेफिनेशन पढ़ते हैं, तो यहाँ पे देखो लिखा हुआ है the logical and operator return true if both operands are true, otherwise return false. यानी कि लॉजिकल एंड operator तभी ट्रू रिटर्न करेगा जब दोनों के दोनों हम लोग के ऑपरेंड्स ट्रू होंगे। अगर दोनों में से कोई भी एक ऑपरेंड हम लोग का फॉल्स हो गया तो लॉजिकल एंड क्या करेगा, हम लोग को फॉल्स रिटर्न कर देगा। तो जैसे कि हम लोग अपने सेकंड वाले के अंदर देखें, ये वाला जो हम लोग का एक्सप्रेशन है ये हम लोग को फॉल्स रिटर्न कर दिया। तो इसलिए मेनली जब हम लोग का पूरा का पूरा एक्सप्रेशन रिटर्न होगा तो उसकी वैल्यू हम लोग की फॉल्स हो जाएगी, ठीक। उसके बाद हम लोग तीसरा भी एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। तीसरा एग्जाम्पल क्या है, तीसरे एग्जाम्पल के लिए हम लोगों ने स्ट्रिंग के अंदर फाइव रखा है, ट्रिपल इक्वल स्ट्रिंग के अंदर हम लोगों ने फाइव रखा है, ठीक। तो यहाँ पे बताओ ये हम लोग का सही है कि गलत है? तो ये वाला एक्सप्रेशन हम लोग का ट्रू रिटर्न करेगा क्योंकि ये हम लोग का डेटा वाइज भी और डेटा टाइप के वाइज से भी इक्वल है, तो ये हम लोग का ट्रू रिटर्न कर दिया। उसके बाद एंड लगा, उसके बाद हम लोग का दूसरा ऑपरेशन यहाँ पे लिखा हुआ है one is greater than five. क्या वन हम लोग के फाइव से ग्रेटर होता है? नहीं, तो ये हम लोग का फॉल्स रिटर्न करेगा। तो अब यहाँ पे बीच में एंड डिसाइड करेगा कि ये एक तो ट्रू रिटर्न कर रहा है, एक फॉल्स रिटर्न कर रहा है। तो अब एक्चुअल में क्या रिटर्न करना है, एक्चुअल में इसको फॉल्स रिटर्न करना है। तो एंड operator यही होता है। एंड operator क्या करता है, वो तब ट्रू रिटर्न करता है जब दोनों के दोनों ऑपरेंड्स हम लोग के ट्रू रिटर्न करते हैं। अगर एक भी ऑपरेंड्स हम लोग का फॉल्स हो गया तब एंड operator false return कर देगा, अगर दोनों के दोनों फॉल्स हैं तब भी फॉल्स ही रिटर्न करेगा। तो चलिए इसको कोड के अंदर करके देखते हैं। तो यहाँ पे हम लोग अपने वी एस कोड के अंदर आ गए। मैं क्या करता हूँ, इसको यहाँ से रिमूव करता हूँ, यहाँ से इसको क्लियर करता हूँ, ठीक। तो अब मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, मैं यहाँ पे एक वेरिएबल क्रिएट करता हूँ लेट ए नाम का, ठीक। अब इसके अंदर मैं अपने सारे एक्सप्रेशंस लिखूंगा। जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ five is less than ten, उसके बाद मैं यहाँ पे एंड operator का यूज़ करता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे लिख देता हूँ a small a triple equals to small a, ठीक। अब हम लोग क्या करते हैं, इसको कॉन्सोल लॉग कराते हैं ए को। मैं सेव करता हूँ तो ये देखो यहाँ पे हम लोग का ट्रू आ गया। तो कैसे ट्रू आया, क्योंकि हम लोग का जो पहला एक्सप्रेशन है ये भी ट्रू रिटर्न कर रहा है और जो हम लोग का दूसरा एक्सप्रेशन है ये भी हम लोग को ट्रू रिटर्न कर रहा है, ठीक। इसलिए ये एंड operator जब दोनों के दोनों ऑपरेशन हम लोग के ट्रू रिटर्न करें तो हम लोग का एंड operator भी ट्रू रिटर्न करता है, ठीक। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा मैं अपने एक्सप्रेशन को चेंज करता हूँ। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि ten is less than five, ये हम लोग का एक्सप्रेशन यहाँ पे गलत हो रहा है। उसके बाद मैं एंड लगाता हूँ, उसके बाद दूसरा एक्सप्रेशन मैं लिख देता हूँ टेन इक्वल्स टू टेन। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे हम लोग का ये वाला एक्सप्रेशन ट्रू है बट ये वाला एक्सप्रेशन हम लोग का फॉल्स है। तो देखते हैं कि हम लोग का जो एंड operator है ये रिटर्न क्या करता है।
ये हम लोग को रिटर्न करेगा फॉल्स, क्योंकि यहाँ पे हम लोग का एक ऑपरेशन हम लोग का गलत हो गया है। ठीक, अब अगर मैं यहाँ पे अपने दूसरे ऑपरेशन को भी गलत कर दूँ, ट्रिपल इक्वल्स टू टेन लिख दिया मैंने, अब मैं सेव करूँ तो ये भी हम लोग का फॉल्स रिटर्न करेगा। क्यों? क्योंकि अगर हम लोग का जब दोनों एक्सप्रेशन फॉल्स होगा तब भी ये एंड operator फॉल्स रिटर्न करेगा, और अगर हम लोग का एक एक्सप्रेशन भी फॉल्स हो गया तब भी ये एंड operator हम लोग को फॉल्स ही रिटर्न करता है। ठीक, तो ये होता है हम लोग का एंड operator. तो चलिए अब हम लोग अपने दूसरे operator को भी देखते हैं। तो यहाँ पे हम लोग का दूसरा operator आता है जो कि होता है हम लोग का और operator. ये भी बिल्कुल सिमिलर होता है हम लोग के एंड की तरह, बट इसके अंदर भी हम लोग के थोड़े से चेंजेस होते हैं। तो उस चेंजेस को चलिए हम लोग पढ़ते हैं। तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है the logical or operator return true if at least one of the operand is true, it return false only if both operands are false. यानी कि यहाँ पे एक चीज़ लिखा हुआ है कि जो हम लोग का और operator होता है वो कब कब हम लोग को ट्रू रिटर्न करेगा, जब हम लोग के दोनों के दोनों ऑपरेंड्स ट्रू हों, ये भी ट्रू हो ये भी ट्रू हो, तब जो हम लोग का और है वो हम लोग को रिटर्न करेगा ट्रू को। ठीक, अगर मान लेते हैं हम लोग का एक ऑपरेंट ट्रू है बट जो हम लोग का दूसरा ऑपरेंट है ये हम लोग का फॉल्स हो गया, तब भी जो हम लोग का और operator है ये हम लोग को ट्रू ही रिटर्न करेगा। अगर मान लेते हैं हम लोग का पहला वाला फॉल्स हो गया बट जो हम लोग का दूसरा वाला ऑपरेंट है बट जो हम लोग का दूसरा वाला ऑपरेंट है वो हम लोग को ट्रू रिटर्न कर दिया, तब भी ये हम लोग को ट्रू रिटर्न करेगा। बट जो हम लोग का अगर पहला वाला ऑपरेंट और दूसरा वाला ऑपरेंट दोनों के दोनों हम लोग के फॉल्स हैं, तब जा कर के ये हम लोग को फॉल्स रिटर्न करेगा। ठीक, तो ये होता है हम लोग का और operator की खासियत। और operator ये नहीं देखता है कि हम लोग का एक ऑपरेंट फॉल्स है, वो तब भी ट्रू रिटर्न कर देगा। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये हम लोग का पहला एक्सप्रेशन है जिसके अंदर हम लोग का फाइव टेन से लेस देन है, तो ये हम लोग का ट्रू है। उसके बाद हम लोग का यहाँ पे दूसरा ऑपरेंट है जिसके अंदर ए को हम लोग ए के साथ कंपेयर कर रहे हैं, तो ये भी हम लोग का ट्रू है। तो ऑब्वियस सी बात है जो हम लोग का और operator है वो ट्रू रिटर्न करेगा। दूसरे सिनेरियो के अंदर देखते हैं, यहाँ पे देखो हम लोग का ten is less than five, तो ये हम लोग का फॉल्स है। उसके बाद हम लोग का और operator लगाया, उसके बाद टेन इक्वल्स टू टेन, तो यहाँ पे देखो हम लोग का एक फॉल्स है एक ट्रू है, बट यहाँ पे जो हम लोग का और operator है वो हम लोग को ट्रू ही रिटर्न करता है। अगर यहाँ पे हम लोग एंड operator का यूज़ करते हैं तब वो फॉल्स रिटर्न करता। यहाँ पे देखो हम लोग का एक ऑपरेशन लिखा हुआ है जिसके अंदर हम लोग फाइव को फाइव के साथ कंपेयर कर रहे हैं, दोनों के दोनों स्ट्रिंग के अंदर हैं, दोनों की वैल्यू सेम है, तो ये हम लोग को ट्रू रिटर्न करेगा। ठीक, उसके बाद यहाँ पे हम लोग का दूसरा एक्सप्रेशन है जिसके अंदर one is greater than five दिखा रहा है, तो ये हम लोग को फॉल्स रिटर्न करेगा। बट यहाँ पे अगेन हम लोग का और operator क्या करेगा, वो ट्रू ही रिटर्न करेगा हम लोग को। ठीक, उसके बाद हम लोग का एक चौथा एक्सप्रेशन है जिसके अंदर हम लोग को लिखा हुआ है two is greater than five, तो यह एक्सप्रेशन हम लोग का फॉल्स रिटर्न करेगा क्योंकि टू हम लोग के फाइव से ग्रेटर नहीं होता है।
यहाँ पे हम लोग का एंड नहीं होगा, यहाँ पे हम लोग का होगा और operator, ठीक। उसके बाद यहाँ पे हम लोग का और operator लगेगा। उसके बाद हम लोग यहाँ पे कंपेयर कर रहे हैं A B C dot length triple equals to five. तो क्या यहाँ पे ए बी सी का जो लेंथ है वो फाइव के इक्वल है? तो नहीं, ये वाला भी एक्सप्रेशन हम लोग का फॉल्स रिटर्न करेगा। अब यहाँ पे ये भी एक्सप्रेशन फॉल्स, ये भी एक्सप्रेशन फॉल्स, तब जा कर के जो हम लोग का और operator है वो हम लोग को फॉल्स रिटर्न करता है, ठीक। चलिए इसको भी हम लोग कोड के साथ करके देखते हैं। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं अपने ए को वेरिएबल को वैसे ही क्रिएटेड रहने देता हूँ और यहाँ पे मैं सबसे पहला एक्सप्रेशन लिखता हूँ जिसके अंदर मैं लिखता हूँ five is less than ten, ये हम लोग का ट्रू है। उसके बाद मैंने और का यूज़ कर लिया। उसके बाद जो हम लोग का सेकेंड एक्सप्रेशन है उसके अंदर मैं अपने ए को कंपेयर करता हूँ स्मॉल ए को ए स्मॉल ए के साथ। तो देखो हम लोग का दोनों का दोनों ऑपरेशन ट्रू है। तो देखते हैं हम लोग का जो और operator है वो क्या रिटर्न करता है, वो हम लोग को यहाँ पे ट्रू रिटर्न करेगा, ठीक। अब क्या करते हैं, अगेन हम लोग अपने एक्सप्रेशन को चेंज करते हैं। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, अपने पहले एक्सप्रेशन को लिख देता हूँ ten is less than five. तो यहाँ पे ये हम लोग का पहला एक्सप्रेशन गलत। उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, अपने दूसरे एक्सप्रेशन को यहाँ पे लिख देते हैं टेन इक्वल्स टू टेन, ठीक। अब देखो हम लोग का पहला एक्सप्रेशन गलत है, दूसरा एक्सप्रेशन हम लोग का सही है। तो यहाँ पे एक सही है एक गलत है। अब अगर हम लोग इसको सेव करें तो देखो अगेन ये हम लोग को ट्रू रिटर्न करेगा, ठीक। तो ये होता है हम लोग का और operator की खासियत। अब हम लोग क्या करते हैं, हम लोग अपने दोनों के दोनों ऑपरेशन को गलत कर देते हैं। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ A B C dot string के अंदर A B C dot length triple equal to five, और यहाँ पे हम लोग का पहला वाला एक्सप्रेशन ऑलरेडी गलत है, हम लोग का दूसरा भी एक्सप्रेशन गलत है। अब अगर मैं इसको सेव करूँ तो ये देखो हम लोग को ये फॉल्स रिटर्न करेगा, ठीक। तो और operator कब फॉल्स रिटर्न करता है, जब दोनों के दोनों हम लोग के ऑपरेशन गलत होते हैं तब जा कर के फॉल्स रिटर्न करता है, ठीक। तो चलिए अब हम लोग अपना लास्ट operator देखते हैं जो कि हम लोग का है नॉट operator. नॉट operator बहुत ही बढ़िया operator होता है। तो चलिए इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा पहले पढ़ते हैं। तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है द लॉजिकल नॉट operator, जिसको हम लोग एक्सक्लेमेशन के मार्क से डिनोट करते हैं, is a unary operator that negate the value of its operand. If the operand is true, not operator return false, and if the operand is false, not operator return true. यानी कि ये नॉट operator की खासियत है कि अगर चीज़ सही होगा, अगर चीज़ ट्रू होगा तो नॉट operator फॉल्स रिटर्न करेगा, अगर चीज़ फॉल्स होगा तो नॉट operator ट्रू रिटर्न करेगा। यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने एक वेरिएबल क्रिएट किया है इस ट्रू नाम का, जिसके अंदर मैंने सिंपल बूलियन में ट्रू को स्टोर कर लिया है, ठीक।
अब मैंने अपने इस ट्रू के ऊपर जैसे ही नॉट ऑपरेटर लगाऊंगा ये हम लोग को फॉल्स रिटर्न कर देगा। यानी कि नॉट ऑपरेटर क्या करता है, ट्रू को फॉल्स बना देता है और फॉल्स को ट्रू बना देता है। एग्जाम्पल के लिए अगर हम लोग यहाँ से अभी नॉट को हटा दें, हम लोग केवल इतने एक्सप्रेशन को देखें तो यहाँ पे देखो लिखा हुआ है five is less than ten, जो कि हम लोग का ट्रू है। फाइव हम लोग का टेन से छोटा होता है। बट जैसे ही मैं इसको इसके पहले नॉट ऑपरेटर लगाऊंगा तो ये हम लोग को फॉल्स रिटर्न कर देगा। क्यों? क्योंकि ये ऑलरेडी हम लोग का ट्रू कंडीशन है। नॉट ऑपरेटर क्या करता है, नेगेट कर देता है हम लोग का, ट्रू को फॉल्स बना देगा, फॉल्स को ट्रू, ठीक। उसके बाद हम लोग अगर अपना अगला एक्सप्रेशन देखें जिसके अंदर मैं ए का कंपैरिजन कर रहा हूँ बी के साथ, क्या ए हम लोग का बी के इक्वल है? ऑब्वियस सी बात है ये फॉल्स होगा। बट जैसे ही इसके आगे अगर मैं नॉट लगा दूँ तो ये हम लोग को ट्रू रिटर्न कर देगा, ठीक। तो ये ट्रू को फॉल्स बनाता है, फॉल्स को ट्रू बना देता है। चलिए इसको भी कोड के अंदर करके देखते हैं। तो अगेन मैं क्या करता हूँ, ये हम लोग का एक वेरिएबल क्रिएट है, ठीक है, जिसके अंदर मैं सिंपल लैंग्वेज में ट्रू को स्टोर करता हूँ। अब मैं सेव करूँ तो ये देखो, क्योंकि ए के अंदर मैंने ट्रू को स्टोर किया है तो कॉन्सोल लॉग हम लोग को डायरेक्ट ट्रू दिखा देगा। बट जैसे ही इसके आगे मैं नॉट ऑपरेटर का यूज़ करता हूँ, अब अगर मैं सेव करूँ तो ये फॉल्स बन जाएगा हम लोग का। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं एक्सप्रेशन लिखता हूँ कि A is less than five is less than ten. क्या लगता है ये सही है कि गलत है? ए को हम लोग कराते हैं प्रिंट, तो ये देखो हम लोग का ट्रू है। फाइव ऑब्वियस सी बात है हम लोग के टेन से छोटा होता है। बट जैसे ही इसके आगे मैं नॉट ऑपरेटर का यूज़ करूँगा, सेव करूँ तो ये हम लोग का फॉल्स बन जाएगा। अगेन हम लोग यहाँ से नॉट ऑपरेटर हटाते हैं। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ए स्ट्रिंग में ए क्या इक्वल है हम लोग के स्ट्रिंग में बी से, सेव करते हैं इसको तो ये देखो फॉल्स है। फॉल्स इसलिए क्योंकि ए हम लोग के बी के इक्वल नहीं होता है, ठीक। बट जैसे ही इसके आगे मैं नॉट ऑपरेटर का यूज़ करूँगा ये हम लोग का ट्रू बन जाएगा। तो देखो कैसे ट्रू को फॉल्स बना देता है, फॉल्स को ट्रू बना देता है हम लोग का नॉट ऑपरेटर. तो होपफुली इस वीडियो के अंदर आपको ट्रूथ ही और फॉल्स ही समझ में आ गया हो और जितने भी आपके लॉजिकल ऑपरेटर हैं वो सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई हों। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। तब तक के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.